वेत्रिमाबी नमा गुरवी गौरचंद्राय राधिकाय याइस्तादालें। कृिष्नाय कृष्ण भक्ताय तद्भक्ताय नमो नमा। अंचां कल्बतर रुःस्च कृपास इंधुभईवच्च कतितायनां पावनिभो बैस्नवेभो नमो नमा। Vrindhai Tuwasi Debbhai Priyayははさcha Krishna Bhakti Prada Devi Satya Vata tutorial Nam도 Nam思介 Shri Krishna Chaitanya Pravo Nityanandh Shri Advaitha Ghatathara Shrivasati Gauru Bhakta Vrindh Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare आज हम लोग स्रवन करेंगे खिल्लव प्रभुपात को हमारे जो गुरुजी की जो गुरुजी थे जिन ने आ करके संपुर्ण बिश्व में हमारी सनातन धर्मों को पिचार किया बाबा करके इसलिए उनको किसने प्रश्न किया उनका प्रश्न है हमें जो भगवान ये मानव सरी दिया है हमारी क्या करते है हम क्या करने चाहिए तो प्रभुपात कहते हैं कहते हैं कहते हैं दो तरह का विचारे कहते हैं एक प्रेया और एक स्रेया मतलब है प्रेया मतलब होता है जो अभी के लिए के लग रहा है जो अच्छा है हैं साधारन रूप में हैं जो साधारन रूप में अब भी क्लिए लगता है यह तो बुरा है लोकिन इसरे कहते हैं अब भी तर्लग रहा है जैसे कठी ने लेकिन बाद में जो चिरताल के लिए जो हमें आनद परतान करेगा, इसको कहते है स्रेया, कहते है दो तरगा बिचार है, कहते है स्रेया और अनुस अन्दान नहीं प्रयोजनिया, इसलिए यहांपर कहते है फिर जीवन में हमें क्या करनी चाहिए? कद जो बुद्धिमान विक्ती जो स्रेय बस्तु का आचरन करने चाहिए स्रेय मतलब होता है अभी के लिए थोड़ी बहुत लग रहा है जैसे कठीन है लेकिन तुम्हारी जन्म जन्मांतर जिसमें सुधर जाएगा फिर माया की संसार में हमें आना नहीं पड़ेगा संसार का दुख कष्ट और भोपना नहीं पड़ेगा चिरकाल के लिए हमें आननद मिलने जैसे देखो जैसे छोटे बच्चे हैं थोड़ी इनकी पढ़ने की इछा करता है इसलिए बच्चों का जीवन बहुत बच्चों का भी जीवन बरबाद हो गया है इसाल कर दिए बरबाद हो गया इसकुल नहीं जाना पढ़ाई नहीं करना आनलाइन पढ़ाई नहीं होता है लेकिन उसी दर अगर बच्चा अगर लिख पढ़ गया तो बढ़िया बढ़िया नौक रिखिया जिन्दे की पर पैसा कमाऊ आनन्द मेरा हो लेकिन जो बच्पन में पढ़ाई नहीं करेंगा खेल कुद में अपना जीवन बिता देगा पर क्या होगा फिर तो जीवन देगा मजदी करो करें फर जिन्दे के फर मजदी करो इसलिए यां पर कह रहे हैं जो स्त्रेय अहीं अबहीं लागे ज़ेश बाइक जनी ऐस favourite something माझ मजल मत खाया करो सराप मत पिया करो भगवान के पूझा पाठ पर मत खाओ जो खाओ ठाक मर अगर खाओ, शबर उठो, भगवान के आरति करो, भगवान के फुजा करो, बैट करके तुझा भगवान के माला जब करो, अभी लगया जाए, शबर शबर उठो करके, कहां इस समय सोननी चाहिए, उठो, भजन करो, तिलग लगाओ, तुलश की परिख्मा लगता है जैसे, कुछ कुछ मिठा है ही नहीं, अब लोगो मिष्री खाए हो, मिष्री खाए हो, खाए कि नहीं मिष्री, हाँ बताओ, तो मिष्री मिठा ना, कड़वा है, मिठा, लेकिने मिष्री किसी किसको कड़वा भी लगता है, लो किसको कड़वा लगता है, जिसको जन्डिस का बीमा आप देखना। जो कौशी कहा ऊंश picks करहाए यूपी है इसलिए पहले इतना कोई मेडिसन नहीं होता था तुम ही का सुषकी पूंडर छोसना लуют तुम मिठा ऩर तुम कौन प fearless a लेकिन मिठा नहीं लग की अब तुम क insider गुण य construction लेकिन मिस्री फेंकना निया, उसको चूशते रहना, अब उसको चूशते, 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 चूशते जब तुमारी कड़वापन पर फिलिया विमारी शही हो जाएगी फिरी मिठा लगने लग जाएगा, जब भगवान का नाम है वसे से मिठा दुनिया में कुछ नहीं और भगवान का नाम में जब करते हैँ संप्रदाय में संत्य हुई हरिधाश्णागुर दिन में 3-3 लाग भरी नाम करते थे तिन तिन मतलो राप में सोते नहीं थे एक आधा गंडा कभी सो लिया तो सो लिया नहीं तो अभी हमको सुधा नहीं लग रहा है अब तो कडू लगता है थोड़ा माला लेकर बेट हो सारा दुनिया की दिमाग में सारा दुनिया की चिंता आने लग जाती है इसलिए यहां पर कह रहे हैं श्रेयर अनसंधान प्रयोजन्या मतर हैं तो कि मतले है थोड़े से कठीन है लेकिन चिर्वकाल के लिए आनद आनद ढेने वाले हैं कि प्रेया सिल करने दृऌं दू मतलब होता है अपा दकालि अब wireless जो तुमें अच्या लगता है यार दोस्तों साथ घुमा लुडू खेलो पासा खेलो और क्या करो और बच्चों को साथ में खेलो कुदो घुमने के लिए जाओ यह क्या लगता है जैसे अभी के लिए हमें अच्छा लगता है लेकिन अगर यह मानाव सरी तुम्हें चोरा से लख्य जन्मों के बाद में मिला अगर तुम अपना जीवन के ऐसे बीदा दोगे न भगवान अगली बार तुम यह माना वसली दोने वाले नहीं तुम ने क्या क्या जीवन पा करके खाये पिये पढ़ाय लिखाये गया नवकरी कर लिया दो पैशा का लिया साधी कर लिया दो चारी बच्ची हो गिया भर गये अब इससे और चना कुछू करते हो क्या जीवन में कुछ Šथा नहीं करते है। समझ रह गर उयक नहीं ógé नहीं करते-जीवन में यही से करते-करते हिवन हमारी खत्म हो जाती है तुमने कोणसे वाड़ी काम कर दिया एक समय कोई एक जज था रहा था तेकरांशना में एक सुवर लेटा हुआ उसने बोट पहे नहोगा था वड़ी जोड़ से शुक्की के मारे जो उसको जोर से मारे वे शुवर ने का भया तुम मेरे क्यों आ रहे हो बुदे तू सुर वर्ले तू को नियुद प्रश्न करता है तू आपना कुछ पूछा जो कहे तो मेरे से किस चीज में तुम बढ़े को पूछ ले उसने पुछा यह बताओ तरे कितने भीबी नहीं पर प्रिशने क्या यह बताओ तुमने जीवन में कितने बैच्चे को जन्मत है बले दो चार्ज दस इस सद जादा नहीं होगा प्रिशने क्या यह बताओ बच्चो को बढ़ा बनाने के लिए कितना साल तुमने लगाया देखना एक बच्चे को हो नहार बनाने के लिए हमें 20-25 साल लग जाती है उसको बढ़िया से लिखाई पढ़ाई करके उसको जब तक नौकरी नहीं देखना साधी सुदा नहीं कर ल हो गया ना जिन्दे के लिए पिता का बोज हो जाता है पिता जिन्दे के लिए दुखी दुखी होता है कोई काम धाम नहीं करता है अब इसको क्या करेगा जिन्दे के उसको क्या होईगी बोज बढ़ जाता है वो कहता है जानते हो मैं बच्चों को कितने दिने में बढ़ा कि लिए तुमने क्या किया उसके बाद में काम करता हूं तब ही पैसा कमा करके अपना परिवार को में में करता हूं कि को मदु को नयएक हम जो जाना खिख सर्व और बाद करता नंः नहीं हो जाता है कभी कभी हमें air conditioner room में भी इतने चिनता है कभी कभी हम नीद नहीं आते हैं हमारे blood pressure हाई हो जाता है उसने कहा वह या तुमके air conditioner room में नीद नहीं आता होगा मैं तो किचड़ों को पर में चेंड से सुता हूं नो टेंसर अपने कभी सुना कोई januar को suicide करते हुए कोई सुने हो किस januar को suicide करते हुए लेकिन suicide इंसान करता है इसका मतलब है अच्छ तरश्यूच को समझो कहते भीया इस सब काम क्या कौन कर रहे है कि यह सुर प्रश्न कर रहा है लेकिन इसलिए कह रहे है तो हमको जो मानव सरी भगवान दिया है किसके लिए इतने मानव जन्म को दुर्लव बताया बगवान राम भी कहते हैं बडे भाग मान सतन पावा सुर दुर्लव सतक रंतन गावा यह मानव बड़े भाग्य से जिवन मिलता है इसलिए बगवान कृष्न भी एक बात कहते हैं कि जिवर दूर लव नहीं लब्द आसु दूर लव मितं बहु समवांते इस जिवन में प्रभु का भजना हम कर सकते हैं और कोई भगवान की भक्ति करी नहीं सकता हैं, समझ रहे हैं कि नहीं, कोई प्रभु के भक्ति करी नहीं सकते हैं इनसान के सिवाई, और इसी जिवन में प्रभु का भक्ति करके सारे दुखकष्ट से मुक्ति पा करके हम धाकरु को पास में जा सकते हैं, इसलिए इस जिवन क को इतने दुरल्ह बताया है इतने दुरल्ह बताया इसलिए आप प्रभुपाद कह रहे हैं को देखो प्रेय तो अति दुरल्ह सुलव है है प्रेय मतलब अभी के लिए जो अच्छा लगता है यह तो बड़ा अच्छा है खाओ पिया आइस गर घुम कर जीवन बिता दो कि अच्छा प्रेया जपना करता पड़ेगा सबेर होट करके ठागुरुजी आरती करो तुलशी परीक्मा करो जो कुछ घाना खाओ ठागुरुजी को फोग लगाओ पियाज लशन मत खाया करो समझ रहे हो यह थोड़ी सी कठीन लगेगा जिवा की स्वाद है यह जिवा की स् कि पैठ नहीं सकते पिया चल जहां चले जाता है तुने बदू मारता है हमको तो उल्टी आ जाती है लेकिन हमने क्या क्या खा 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 करें तो ना हमने आदटों विगाड दिया हम लोग ने यह सराब अब तो सराब पिन में कैसा है बहुत गड़ी सराब में गया था वी उनको पता नहीं था वो था अलकाल था वो मेर मुझे थोड़ी सी मुझ मिलिया ना एक तो उल्टी हो गई इतने कड़ी था हो इतने कड़ी थे वो लेकिन जो सराब पिता है ना वो पी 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 करें को बिगाड देता है उसको बढ़िया लगता है उसे तर जो पिया जाए यह गदी जीजिए ठाकुरु भोग नहीं लगता है ठाकुरु जी खाते नहीं उसको खा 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 करें हमने सुभाब को बिगाड दिया है कुछ दिने मत खाओ कट गाता बैठ नहीं सकते बास में हम किसका इंचागा पर गए थे महां प्याज बन रहा था पर घर बन था ह हमें सरदर दख सुर हो गया मैं इतना घर से निकल खरें निकलाया है है इसले हमने का इंचागुर को प्रियानि हमें भी प्रियानिंहोंने चाहिए अभी नबर आट रह तरि नबर कोई खाते नहीं लिए नो दिनो के वह माताची को पसंद नहींिए थेगे ना जो जी था ग आदरग डालो, मेरीची डालो, गर्म मसला डालो, कितनी तरकत खाने के लिए हींग डालो, टमाटार डालो, जीरा डालो, बढ़ियागर के चट्र बटर बना, चट्र बटर खाने का इचाहे न, बढ़ियाँ से ठाकुर को प्रसाद पाए, भगवान को भोग लगा, आप भी प बढक सब सकते संब्सक्राइब तृब रहेँ पर निजिए हैं लगत दो सा receivers होसब सब्सक्राइब नृइन घर में घर में भार हो प्रसाद बनाती, बढ़िया चकाचा को प्रसाद बनाती, बढ़िया से टेष्ट बनाती, ठीक है? इतना सिदी को छोड़ दो भगवान के लिए, एक तरफ में भगवान को रखो, एक तरफ में पियाज रशन को रखो, अभिच्चुन हमें पियाज रशन चाहिए न ठाकुर जी चाहिए, ठाकुर जी चाहिए, ठाकुर जी चाहिए तो पियाज रशन हमें नहीं चाहिए, ठीक आत्मार स्रेयों कदेज रहा है आत्मार प्रिया आछे मतलब यह जो भगवान की जो भति है ना जब भगवान की भति करेग ना यह आत्मा को प्रसणनता मिलेगा क्या घाते हैं रोटी सबजी डाल काते और ग्रफ लेकिन आत्मा को क्या तुम भजन दे रहे हो एक उदार ना दिया ज़ेजे के पिंजरा पिंजरा में के तोता वेठा हुआ लेकिन अगर वो तोत्य को खाना नहीं दे करके दीन भर पिंजरा को पेंटी करता हो लेकिन उसका अंदर में जो आत्मा वेड़ा उसके लिए क्या खाना देता हो आत्मा कौन वो परमात्मा की अंसर है उसको खाना किया भगवान की भग्ति भगवान का प्रसाद है ठागुरुज का प्रसाद ही उसको खाना और भगवान की जो भग्ति उसकी आहार है है इसलिए उसको आहार दो अगर ओ खुश रहेगा तुम भी खुश रहोगे इसलिए स्रे आत्मार प्रिया अचे कि तु बहर गैत लदhof मी वागवान का मत करें 500 भगवान भूस उसमें नहीं है गहाए ब पिता कि पीचा करें किसे नहीं होते हैं जैसे आपको बेटा है बेटा है ना इसका पिता से बाराइब पिता कंगाना आते हैं पिता मात कि हुई ओके अगर है अगर ठी muz शुब के विब्स अ माँ थेरा की सितना करें न से हंग्यों अगर मेएं कि थे अगर अग्हिए कंग sûr हो गर इत्य पिता अगर उसको खुश करना चाहते हो अपना खुश को मत देखा करो अपना खुश को मत देखा पर उसकी कुशियू को देखो अगर खुशिवाद तुम भी खुशिर होगे इसलिए यां कह रहे हैं सिमत भागवद बोले चैने अनेक जन्वर पर मनुसे जन्म लावईचे सुत्रा मिया अत्यंत दुरलाव भागवद में क्या बता है भागवाद बड़े कश्ट से ये मानव सरी हमें मिला है 14 लख्या जन्म के बात में एगवाद ठागुर जी ये मानव सरी दिया इसलिए भगवाद राम तो ये कह रहे हैं तेत इस बिनो हे तुसा नहीं मतलब है तुम अगर बोलोगे नहीं हमने कोई बढ़िया कर्म किया ना इसलिए ठागुर जन्म दिया नहीं तुमारी कोई बढ़िया कर्म से भगवाद जीवन नहीं दिया तुमारी देत इस मैंने इस्वर ने दिया है बिनो हे तुसा नहीं सनेहा करके कहिसे उनने दिया है सनेहा करके जो लोगों साइन से पढ़ते हैं जैसे प्रिता माते का मिलन होता है कहते हैं एक जो कड़का जो बीरिजय में करोडो करोडो जीव रहते हैं करोडो करोडो जीव रहते हैं पर उनका अंतर में संघर्स होता हैं लडाई होते हैं लाश में ना कोई एक जीव इसमें बिस्ता है, वही ये इनसान जीवन को उसको ये मिलता है, उसको ये इनसान का जीवन मिलता है, एक सरी देखना मर जाए कोई सड जाए, कितने किड़े, इसलिए भगवानत कहते हैं, कितर अजयो भी सम्दसंख्याता पार्थी भई रिहा जन कानी लोग उसमें इतने बेक्टरी हमा, परेखने विञे इतने इनसार भी नहीं, तो महनों शरु हो कितना, इनहिंकने, भड़ पाहड में तो यहाँ परेखना को, वहाँ बर पहाड में एक लोग यहां कर बैट वे हुए, है? तिपने कितने कम लोग है, इस लेक नहां कह रहे हैं, शास्तर कहता है, कत यह जीवन बड़ी, भाग्य से मिला, एजनमा अनिता कितु परमार्त परता, सरी निता निता, नस्ट हो जाएगा, कत कमला दला जला जीव लेकिन नश्टा होने वाले लेकिन नश्टा हुने वाले तरह घंटी पेशाब खोन का जरदगव शर्री तरह है लेकन काई रहे यह सरी से तुम भगवान की भक्ती कर सकते हो भगवान की भजन कर सकते, इसलिए क्या करो, यह सरीर को रगड़ रगड़ करके जितने दुरू हो सके न, यह सरीर से भगवान की भजन कर लो, जीवन को नश्टने करके, जितना हो सके इसलिए सरीर को प्रभगी भजन में लगा दो, इसलिए स्वतन्तरता परित्याग पुर् इक जीवन में के उचे nice, अपना सोतंतर्ता को परित्याग देनी जाहिए, अपना सोतंतर्ता समझतो, जो सोचेगी उपिसा आई एक करेंगे, किस के हम बात क्यों सुनेंगी, किस नाए, यह जो त्याग में इसके अचाजी को त्याग दो तो भगवान उसको फेर उपदे से ठाकुर ने दिया इसलिए पहले हमें सरनागती होना पड़ेगा ठाकुर के चरण में ठाकुर जो जो बोलेगे हमें को ही करनी चाहिए पर ठाकुर जी क्या कहते हैं ठाकुर क्या कहते है ठागुरी यह केते हैं सर्वधर्मान परितेज माम एक अमसर नमर जहें और जूर तु सारे धर्मों को छोड़कर मेरे सर्वना आजा मन मना भवव यह मन और किसी को मददो मन के वला मुझे को मत भगत भव तो और किसका भगत मत बनो मिराई भगत बनो माम जा जी पुझा और यहीं तो मेरे को पाऊगे, जो तो मेरे को पाऊगे जहां जाने से कभी जीव पहर यह मरत जगत में तूबर उसका आना नहीं बढ़ेगा खाध यही कहते हैं अगल भगवान की चरव्धर्न में सर्णा करती होना मतलब है आज से ठाकुन तू मेरा और में तेरा मैं तु तेरा और मैं तेरा ठीक ना इसलिए और किसुको नहीं जानते हैं कि वल हम तेरे सिवाय और किसको मैं जानता हैं एकनिस्ट होकर उनको भक्ती करना पड़ेगा इसलिए करते हैं अगर ऐसे करेंगे न एक जीवन में प्रवप मिल जाएगे और ये संसार चक्रम भटग जन्म में जाना नहीं पड़ेगा अते धीर वेक्ती बृतुर पुर्वबर जलत आर घ्यनमात्र भी लमना करें चर्म कल्यान लाघर जन जतन करें क्षिर ठीet हे जिए भुधिमान संगी शर्ण कि क्या करनी चाहिए जीवान कंते खत्म हों जाएगा हम तो बोल नहीं सकते नंगल अभी यो से भजन क्यूं white अब इसके हम क्या मर रहे हैं इतना चल्दी भजन करेंगे प्रलाद महाराज पांच साल उमर से भजन करो पांच साल उमर से बच्चे बोला अभी क्यों बड़े हो जाए कि तो करेंगे तुम लोग ध्यान से सुनो इस लोग कहते हैं तुम्हारी बास में कोई ग्यारंटी जोने जल्दी हो इतना जल्दी रख भजन में लग जाओ दूसरे काम में आप पिछे रखलो दूसरे काम को फिश्क हमारे यह करना तो थोड़ी समय के लिए स्वेश्य करेगा लेकिन भजन नहीं होएगी इसलिए क्या करो जीवन पा करके थोड़ी चर्मात्र भी बिलम नहीं करके मृत्तु का पहले तक अपना जो चर्म जो कल्यार है उसके लिए जत्रवान हो जाओ आहर बिहारादी सब्त जीवन में मिल ए कि दो बतर चनवार घूधार नहीं को में और वोबी काते हैं पीते हैं भड़े जन्म देते हैं फार किसी जन्म ओकर कीन इसलिए उस दिये हैं किसी जीवन में हम जाए और नहीं जाए इसमें क्या है किता हर जीवन में क्या होगा विशय संसर का विशय सुख मिलेगा मनुष्य ना हो लेओ अगर मनुष्य के सिबाए अगर और किसी जीवन में चले जाएंगे तो वहां भी यही खाना पिना सुना वही भी करोगे लेकिन भी जुन और सब्सक्राई रखार करते हैं। कुछ चुभा हम समझ रहे नहीं सत्मुस जिवन दुरला बजन करने चाहिए हमें यह करना नहीं करना यह विशय पर कॉन एक इंसान ही है जो कि विशय पर बैट करके बात कर सकते हैं आपने कई शूण जानुवार लोग बैट करके सत्संग कर रहें कभी सुने हो जानुवार आपस आपस में सत्संग कर रहे हैं जीवन दुरला भजन करो बक्ति कभी जानवार को देखा बैटिकर कभी इसे पात करते हुए कभी नहीं देखे हैं इसलिए आपर यही कह रहे है है पसुदर आला से जाते स्रेय लाव है तह लाव करते पारी मनुस जन्में जाते आत्म मंग होए तत्त समंद चिंता ना कर ले साधार ना निमनस्रेय नया विचार होई जाए यहां प्रभपात कह रहे हैं देखो अगर हम बैटिकर की जीवन का क्यात करते हैं अगर इसे विशे पर अगर हम बीवजना नहीं करेंग न तो यहां कहते हैं हम इंसान है नहीं हम तो किस सीज में तुम बढ़े हो देवजनमा होले उपहग उन्मत हया पड़े है साध असद विचार चापा बढ़े है कर देखो अगर कोई सवर्ग चलों बलतना सवर्ग चलों वह आननद है कर देखे लोगा स्वर्ग में भी आननद नहीं जब देखे लोग का अक्रमन करते न अगर देखे लिए लेकिन प्रभु का अपने भजन कर लिया ना जितने दुखा अगर जनमा ब्रतो चराप जितने सब तुमारी खतम हो जाएगी सवारी खतम हो जाएगी परत चिरगालो के लिए अमरतों को पराप्त कर लोगी ठाकराजी की धाम को चल जाओगे एक लिए ने प्राकिर्ग शूख दूखो उबहे ही पावजाई कि दुद्धेव जग में प्राकिर्ग शूख बेसी प्राकृत बोले सही शूख हो, नित्यस्ताहिना ए खिणे पुन्य मर्तलों का पिशारती, इसलिए स्वर्ग लोग में ज्यादा आनन्द है, लेकिन वहां पर गिया है, प्राकृत सूख है, लेकिन पुन्य खतम होती इफारी संसार में आगर के, दुखकाश्ट भुगो, मनु सूख रहे हैं, जैसे मानव सरीरी में आए, हमारी अभी कितना ड्यूटी हम सोच रहे हैं, बच्चों का प्रते ड्यूटी है, पत्नी का प्रते ड्यूटी है, परी परिवार का प्रते ड्यूटी है, संसार कितने कितने हमारी सब ड्यूटी संसार में आकर रहे हैं, यहां पर से लिए बहुत कश्ड़ होता है हजार जन्म के बाद याद आता था गुरुजी मैंने जिन के लिए किया था उसो कहा है का अंग तो कोई नहीं कर्म तो मेरे को अकला लेना पड़ लाए वह भगवान को फुकार दठा गुरुजी यह नर्गस मेरे को निकालो कि अग्ट मागी पेट अच्छा अस्थान नहीं है जैसे गट्टर है ना जहां पर टाटी बेसाओ अगर एक घंडा तुमको घुसा कर रग ले किसे लगए गाता मागी पेट में नौ पहिना विताए वह गट्टर है पेट में इतने गर्मी है ना आज अगर रसबुला घाव खल बिष्टा बनकर निकलता है इतने गर्मी पेट में पाचर सकती है ना अंधर में पेट में और पूरा लटका करें टाटी पेसाब में यहां पर ना महिना भिताए यह एक घंटा रगता थो तो आदि मरे जाए गट्र में बुजा करके लेकिन आप इसे गट्र में ना महि इसलिए यहां पर प्रभुपारत कहते हैं इसलिए लेकिन अभी भगवान से कसम खाए भगवान बुले जन्मत देखो तो क्या करोगे वह कह रहे है मरेको निकालो भगवान क्या करोगे वह समझ गया संसार में कोई नहीं यह मतलब का संसार है एक दुसरे से मिलना है मिलना बंजु कतम है यह स्वारत का संसार है उस समय में भगवान उस समय में भगवान को बोलते ठाकुर जी एक बार हमें यह मानव सरी देदो मैं कसम खाता हूं उड़ते बैटते सोते तेरे भजन करूगा कभी जुटा संसार में नहीं भगवान से पाइदा करके आई और क ठाकुर को बार है तरब ऌतला में भगवान काङ नहीं उस नहीं करने कि लिए उससमये कंगो इसली प्रभु बार हूं खुर स कर दोगें जुटा में किलो पर भाजन कर ना यह तो भोल कर आया था ना कॉर जी को लेगर भजन करने बुले नहीं काम वो काम भया तुम्हों संसार में आज भजने के लिए पहले जो काम के लिए चो करते लो उसको तो करो आप बलोगे हम तो घर गिरिया थी भी पचे भले भगवान नहीं बरते छोड़ जेसे से कमाते हों लेकिन ने पमारे को लुख जादु लगा हो लगा अपना घर में बाक बाक जिरो लेकिने फड़ी चोड़ने के लिए ने मर्स देखो और हाथ में कप पहरें, जो को ठाकुरा चारी की शोड़ नाम करो, ठाकुरि जी की नाम लो रो हाथ में काम करो, ठीक है न, वास होग cũ हो गया तुम्हारी, कोई चीजे चुछ दने का जरूरत है यह नहीं, देखो इनके घर में देखो, इनके घर में देख़ लो पहले खाप्रृ को तुछ नहीं करना लगता हैं श्तप्रोह को illness ठीक ना इसलिए यहां पर गले थी थीटे शर्जै को ईए पर कह रहे ना चो दुसरे दुसरे ज़ो दुसरे ज़ोक्ति पुजा कर रहे हैं क्यों पुजा कर रहे हो lucky मेरे ढाले क्यों यहां पर कह रहे हैं करते हैं काम के लिए सकती की मुक्ष के लिए सीव की अलग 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 पुझा करते हैं इसलिए पुजा रहे हमारे बस्तु सब सर बराहो करवार सेवो कई करे फेले छी पुजा किया हमारे बस्तु कहता हम किसलिए इस अपना काम इंद्री को तिप्षि के लिए भगवान को बहुता, न्योजिए निकले है चाहे है, नहीं में बहुता अग है, वह ङ्या फितने को मनाऊ है बातीWasayकोति ऑक्रदी मो च्षाज मिति इक जगत allows दोने दोने से कितने को का मनाव दुसा और हो गणार तिम न misma जंद पढ़ किम जा जाती है। त्रित्रिस करण दवता है ना, दीन में अगर एक करण दवता को पुजा करो तीस दिन में तीन करण भागी रह गया किने, तो इसले शुक्ते व को स्वामी परिखेति महाराज को बोल रहे थे, भाईया अर्थ पाने के लिए लख्यमी को और विद्या पाने के लिए सरसोती को सुंदरिस्त्रिबाल करें गंधरभ को पुजा करो, बढ़िया खाने के लिए अधित्यमया को पुजा करो, उन अलग-अलग देवता को नाम बोल रहे थे, तब परिखेति महाराज ने पुछा, ऐसे कोई देवता है, जो एक को पुजा करें, इस सब कुछ मिल जाए, का भल सब कुछ मिल जाएगा, इस सब कुछ मिल जाएगा, इस सब कुछ मिल जाएगा था, न दौल तो पुजा करों के बता है, इस लिए पेड़ का जड़ में पाणी देदो ना, आपको कही पाणी देदो जरुरोत ने, पुरा पेड़ हराभर रहेगा, जैसे मुह में आर देदो, खाना देदो, पुरा इंद्रियत मारी सही रहेगा, इसलिए कहते भगवान अर्जुन को बिर अर्जुन देख में कौन हो, जिसको तो सीम कहे तो जो सीम मेरे में, अच्छा तरह समझजी चीजी को, जिसको तुम देवी कहे तो देखो देखो देवी मेरे में, जिसको तुम गणे से कहे तो देखो गणे से मेरे में, जिसको तुम इंद्र, चंद्र, हन्मान करते को मेरे बता जो दुसरे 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 कामना के लिए दुसरे दुसरे पास में बटकते हैं और एक दिन ही सब को सोगा तो मुझे आने वाले सब के सब इसलिए कि जो धिमान बेखती है को क्या करते है क्रिष्ण को छोड़ कर और इधर उधर नहीं जाते कि मुझे उसको चरणवे प्रणाम किया तो उसका अंदर में सारा दुनिया है तो समका तो प्रणाम हो गया तुमारी तो फिर अलग-अलग-अलग-अलग क्यों पुझा करते हो कितने को मनाओगे कहते ही अगर भगवान को छोड़ कर कि दुसरे-दुसरे दिवादिव को पुझा करोगे ना दुसरे दुसरे पुजा कर बहला होगा, एको पुजा गिआ, फड़ी नाराज होगे पर उल्टा असमें रियाक्शन आ जाती है, तुछ रावडो कि पुजा करता था भोलो। शीव को भुजा कर राता है ना, लग्का समय तो जल कर खताम है उसकी, पुरा जल करें संकरजी नहीं बचा इसको, अब बीविशन इसको भुजा करता है? भलवा, राम को, जो लग्का को पाने के लिए संकरजी को पाने के लिए रावन को तस बार सर बलिदान दना पड़ा, लिकिन बीविशन कोची नहीं किया, आया बढ़राम के लिए रानाम करता है ठाकुर भार जिमें से बढ़वान रास तेलिग लगा देए, एक बार प्रभु राम की सरहनु में प्रनाम गरने पर विरापण को मारे नहीं पह्ली राज थे Swami लगादे लगादे है तो लका करा जा लगटेश गि मकवर लगटेश भार लगटु भाउवड ओल एफ भरो क्या को बोल रहो अब लगटेश मेरे को बोल रहो लग्राखे से के से बोल रहे हूं, तो मेरे सरने में ागिया ना, मेरे सरने में तू आ गिया। इसले अज नुह में लग्राखे से बने लाए शर दि dementia कर दिया। कि प्रभु की सरन में आ जाओ ना सब दुनिया तुमको मिल जाएगी सब दुनिया देदेगी ठागुरुजी अगर ठागुरुजी की सरन में आजाओ पास उनकी पुजा करोगे तो और जितने ग्रह है न तुमारी अनकुल हो जाएगी सणि ग्रह नव ग्रह जितने ग्रह ड़ मीछ पीछे बढ़जा न सब पुजा जाएगी जैसे मोदी només हमारे प्राइब मिनिष्टर जैने अलग-अलग बेक्ति को अलग-अलग न किड़ डिया किसको रेलर मन्तरी बरा दिया किसको tous पोंस्टक दिया है अगर कोई मोधी का कोई सरन में आ जाये जिस अमैतिस है जोगी इना का अपना अधिम हिं लेकिन इस जिनियों को मंत्री बंद में निज्युक्त किया, उनको जो पता चले जा बहिए, ये मोदी का नाना आता है, प्रामात बहिए, इसकी पीछे मत पड़ब है, अपना नोगरी जाएगी, अपनी नोगरी जल जाएगी, उसी तर जब ठाकुर की सरण में कोई आ जाते ह करना जितने ग्रह हैं, तुमारी सब अनकोल हो जाएगी, अगर इनकी सरण में नहीं आओगे ना सारे तुमारी पीछे बढ़ जाएगी, तुम किसकी सरॣ में हैं नहीं, इसलिए एक विक्ति की सरॣ में लोग जिसकी सरॣ में जाने से सब का सराण हो जाता है, उके बाद पर उने भक्ति मागो, लेकिन अपना हृदय में न, क्या बलो, भगवान कृष्ण को अपना हृदय में, क्रिष्ण को बैठाओ, जैसे तुम घर में साधी हो, और काई हो, तुमारी चेठ भी होगा, ननन्त भी होएंगी, सस्री भी होएंगी, सब को सन्मान तेती कि नहीं, किसको बेठा कर रखियो, दील में किसको बेठाएगो, अपना पती को, अपना पती को सिवाई हृदय में, और किसको अपना पती को सिवाई हो, और किसी को हम स्थान नहीं देते हैं, अगर किसको साथ में कुछ लड़ा जगडा हुआ तो किसको लेकर अलग हो जाते हो, किसक इसलिए यहाँ पर प्रभुबाद बहुत कुछ भूल रहे हैं इसलिए भगवान की भाजन करो जीवन दुरलावे समय को है बर्भाद नहीं करने चाहिए ठीक है प्लबाच्छा कल भुदर भेश्चा करिपासित भेश्चा पतितानंग पावने भो भैसने भो नमा नमा जो पते दो